मस्कार मैं हूँ प्रेम कुमार आपका स्वागत है हमास के बरबर हमले को लेकर दुनिया बटी हुई है जवाब में इजराइल जो और कुरूर बरबरता कर रहा है उस पर भी दुनिया बटी हुई है लेकिन कॉंग्रेस की कार्य समिति की बैठक में जब फिलिस्तीन का मुद्दा आया हमास को लेकर हमास के हमले को लेकर निंदा प्रस्ताव लाने की बात हुई निंदा करने की बात हुई तो कॉंग्रिस भी उसी तरीके से बटी हुई दिखी जैसे संजुक्त राष्टर में हमास की बरबरता की निंदा करने का प्रस्ताव जब अमेरिका लेकर के आया संजुक्त राष्टर सुरक्षा परिशब में तो जो रूस के समर्थक देश हैं उन्होंने इसका विरोध किया और कोई साज़ा बयान नहीं आ सका युद्ध के खलाब भी साज़ा बयान नहीं आ सका तो कॉंग्रिस के भीतर जो रुख रहा हमास के बरबर हमले और इजराइल के जवाबी कुरूर हमले को लेकर उसमें कॉंग्रिस का रुख वही है जो हिंदुस्तान का रुख आज तक रहा है नरिंद्र मोदी जी की सरकार के आने से पहले तक और नरिंद्र मोदी जी की सरकार के रुक में भी मामुली बदलाव होते होते अब इस हद तक बदलाव आ गया है कि नरिंद्र मोदी जी ने कहा है कि भारत इज्राइड के साथ खड़ा है लेकिन नरेंदर मोदी जी के बयान में भी हमास का जिक्र नहीं है हमले का जिक्र है बरबर हमले के खिलाफ एजराइल के साथ भारत खड़ा है तो ये प्रप्रश्ण बहुत गंभीर है कि हमास ने जो बरबरता की कि एजराइल में घुसकर लोगों को अगवा किया अब भी लगबग 100 लोगों को अपने पास बंधक रखे हुए हैं घर से निकाल कर लोगों को मारा इसका समर्थन तो UAE जैसे देश भी नहीं कर रहे है लेकिन ये मामला इतना आसान नहीं है कॉंग्रेस कारे समिती ने जो प्रस्ताव पारित किया बयान दिया उसमें बचते बचाते हुए भी कि ये कारे समिती के बैठा एक चुनाओ को लेकर है हम अपना फोकस चुनाओ पर रखें जाती जनगड़ना पर रखें इस विशह पर अलग से बयान देने की ज़रुत होगी तो हम देंगे ये सब मलिकार जुन खड़गे जी ने इस विशह पर कॉंग्रिस के भीतर अपनी नेताओं को समझाया फिर भी जो बात कही गई वो ये कि फिलिस्तीन की जो लड़ाई जमीन के लिए है अपनी स्वतंत्र सरकार के लिए है और स्वायतता के लिए है उस लड़ाई को हमारा समर्थन जारी रहेगा ये कॉंग्रिस ने इस पश्ट रूप से बयाम दिया है लेकिन हिंदोस्तान भी दो हिस्सों में बटा हुआ है हिंदोस्तान की सियासत भी बटी हुई है और इंटरनाशनल इश्यूस पर भी ये दो मत सामने आते हैं अब भारत का स्टेंड अगर इजराईल के समर्थन में खड़ा होने का आ गया अमरीका का स्टेंड तो पहले से हर हाल में इजराईल के साथ खड़ा होने का रहा है तो ऐसी इस्तिती में कॉंग्रिस के लिए भी दोविदा की बात होती है कि क्या भारत के स्टेंड के साथ चला जाए या भारत के स्टेंड के खिलाफ चला जाए एक युद्ध सोशल मीडिया पर भी लड़ा जा रहा है जो लोग हमास का समर्थन कर रहे है या इसराइल का विरोध कर रहे है या फिर इसराइल के जवाबी आकरमन का विरोध कर रहे है इस पर दो मतिस पश्ट है चोके पाकिस्तान की और से जो प्रतिक्रिया है वो खुलकर हमास के समर्थन में है इसराइल के खिलाफ है और हिंदोस्तान में भी ये जो प्रतिक्रिया है आम तोर पर मुसल्मानों की जो प्रतिक्रिया है सुनी मुसल्मानों की जो प्रतिक्रिया है इविन श्रिया की भी वो इनके साथ है, फिलिस्तीन के साथ है, हमास के साथ है, लेकिन हमास का जो ब्यापक विरोध इस बार दुनिया में देखने को मिला, कि मुस्लिम कंट्रीज भी, इसलामिक कंट्रीज भी खुल करके फिलिस्तीन का समर्थन करते नहीं आए, तो इसका कारण ये है कि हमास ने युद्ध के सारे नियमों को तोड़ दिया, इसराइल को चौकाने के लिए एक साथ पांच हजार से ज्यादा रॉकेट हमले, ये तो बात समझ में आती है, युद्ध रननिती हो सकती है, लेकिन इस हमले के दौरान पानी के मार्ग से, जमीन के मार्ग से, इसराइल में घुस आना और महिलाओं को, बच्चों को उनके घरों से घीच कर अब बंधक बना लेना, ये कहीं से मानवता नहीं हो सकती, अब ये बात भी कहीं जा सकती है, कि गजा को जिस तरीके से इसराइल ने घेर लिया है, और एलान कर दिया है कि पानी, बिजली, खाना, कुछ भी पहुँचने नहीं देंगे, तो ये क्या बरबरता नहीं है, क्या संद्युक्त राष्ट्र को, दुनिया को, इस तरह से किसी पूरी अबादी को तड़पाने का, मार डालने का, इसको युद्ध के रूप में मानिता दी जा सकती है, इसको इसका क्या समर्थन किया जा सकता है, ये जो दो पैमानी है, इसको कसना पड़ेगा कसौर्टी पर कि किस बाद हम क्या करें, कांग्रिस और बीजेपी का प्रश्न नहीं है, ये रूस और अमेरिका का प्रश्न भी नहीं है, ये इजराइल और फिलिस्तिन का प्रश्न भी नहीं है, ये मानवता का प्रश्न है और होना चाहिए क्या बरबर युद्ध की निंदा नहीं की जानी चाहिए चाहिए वो हमास का आक्रमन हो चाहिए वो जवाब में इसराइल का आक्रमन हो हमास ने एक बात और करी है कि उसने इस पूरे हमले को अलग सा मंदिर पर अप्रेल महीने में इसराइल के कतित हमले से जोड़ा है यानि उसने इस पूरे हमले को धार्मिक रंग देने की कोशिश की है एक तरह से जिहाद का रूप देने का प्रयास किया है इसका इसकी वज़ा ये है कि दुनिया भर के मुसल्मानों का समर्थन उसे मिल सके ये एक रंगनीती है तो क्या इस युद्र रंगनीती में आम मुसल्मानों को आना चाहिए ये फिलिस्तीन और इसराइल के बीच जो लड़ाई है उसमें दोनों के अपने अपने पख्ष हैं फिलिस्तीन अपनी जमीन से ही बेदखल होता चला गया उसको उसकी जमीन से ही निकाला जाता गया और दूसरी तरफ इसराइल ने समझोता करनी के कोशिश जो है इमानदारी से नहीं की उसने हमेशा टाकत का इस्तेमाल किया दो के बदले चार को मारा और इस तरीके से अमरीका के समर्तन में आकर के और दरसल इजराइल और फिलिस्तिन की लड़ाई अमरीका और रूस की दो महाशक्तियों की लड़ाई बन कर रहे गई दो इजराइल और फिलिस्तिन दोनों मोहरा बन कर रहे गए लेकिन हमारे देश की पॉलिसी भी हमेशा से फिलिस्तीन को स्वायत तता उसको जमीन दिया जाना उसको रहने का अधिकार दिया जाना इसके पक्ष में रहा है मगर इस वक्त चुके भारतिय जनता पार्टी की सरकार नरिंद्र मोदी की सरकार ने एक स्टैंड ले लिया कि वो इजराइल के साथ पड़ गई है कि क्या कॉंग्रिस कि क्या इस युद्ध में फिलिस्तीन के साथ रहने का फैसला लिया जा सकता है अब कॉंग्रिस के इस फैसले का बहुत महत्व नहीं होता क्योंकि ये देश का फैसला नहीं होगा लेकिन सियासत में कॉंग्रिस के इस फैसले का बहुत महत् इसमें कोई संदे नहीं कि इंदोस्तान के मुसल्मान भी भावनात्मक रूप से फिलिस्तीन की साथ जुड़े हैं लेकिन क्या देश्ट के मुसल्मानों को हमास की बरबरता का बरबर हमले का समर्थन करना चाहिए क्या कॉंग्रिस को भी इसका समर्थन करना चाहिए ये तो कॉंग्रिस अचानक से इसका जवाब ले इसके पास नहीं था, उसको टालने की रणनीती पर कॉंग्रिस चली क्योंकि हमास के हमले का विरोध करने का मतलब है कि कांग्रिस की परंपरागत नीती से हटना हलाकि यह सही है या गलत है फौरी तोर पर विरोध करने में बैक्तिकत तोर पर मुझे भी कोई दिकत नहीं लगती और किसी को भी बरबर हमले का बिरोद करना चाहिए लेकिन ये इसका तरीका ढूड़ा जा सकता है कि हमास की बरबरता का भी हम बिरोद करते हैं और जवाब में इजराइल ने जो बरबरता की है और बरबरता कर रहा है इजराइल इसका भी हम बिरोद करते हैं ये रास्ता अफ बरूरता बरतने की जाज़त नहीं दी जानी चाहिए शांती समझोते का प्रयास होना चाहिए ये सारी बाते एक स्टैंड के तौर पर भारत सरकार को भी लेनी की ज़रूरत है लेकिन हम उनको सजेश्ट नहीं कर सकते क्योंकि कूट मीति एक ऐसा टर्मलोजी है जिसमें ये मा बना जाता है कि कूट मीति को सरकार अच्छे से समझती है लेकिन इस्थानिये राजनीती में कॉंग्रेस को सजेशन दिया जा सकता है कि इस राह पर आप स्टैंड ले सकते हैं लेकिन कॉंग्रेस के लिए मुश्किल ये है कि अगर हमास पर हमास की हमले को बरबरता बताते ह कोई बयान लेकर कॉंग्रेस आती है तो ये सीधे तोर पर भारतिय जनता पार्टी की पॉलिसी जो हिंदो मुसल्मान करने की होती है इसमें वो उनके पक्ष में खड़ी दिखने लगेगी च्योंकि कोई ये नहीं देखेगा कि सिर्फ हमले का बिरोध हो रहा है कहा यही जाए कि कॉंग्रेस भी इजराइल के साथ खड़ी हो गई है इससे देश का मुसल्मान वर्ग जो फिलिस्तीन के में हमास तो नहीं लेकिन पूरे फिलिस्तीन में फिलिस्तीनियों के प्रते हमदर्द हमदर्दी रखता है उसके उसकी भावनाएं आहत हो सकती है तो इस्थानीय सि भावदाओं का ख्याल रखने के लिए क्या कॉंग्रेस हमास के मुद्दे पर छुप रह गई है क्या कॉंग्रेस ने हमास के बर-बर हमले का विरोध करने से परहेज किया है ये बात समझ में आती है इसका रास्ता आमने कहा कि यही है कि हमास के बर-बर हमले का विरोध हो इज बात्चीत में फिलाल इतना ही हमें भी ये इजाज़त नमस्कार